जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आज की इस क्लास में। आज हम अर्थ के आधार पर जो वाक्य के प्रकार होते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो अर्थ के आधार पर जो वाक्य होते हैं वह कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के। तो इन सभी आठ प्रकार के वाक्यों को हम एक एक करके विस्तार से पढ़ते हैं। तो सबसे पहले वाक्य का नाम है विधानार्थक वाक्य। विधान का मतलब होता है विधि विधान। किसी भी वाक्य में यदि क्रिया के होने का हमें क्या होता है, बोध होता है, तो वह वाक्य हमारा क्या कहलाता है, विधानार्थक वाक्य। या इसी को आप एक अन्य नाम से जान सकते हैं, विधि वाक्य। जैसे यदि हम इसमें उदाहरण की बात करें, राम चलता है, तो चलना क्या है, इसकी क्रिया। तो यहाँ पे परिभाषा में दिया है कि क्रिया के होने का क्या होना चाहिए, बोध होना चाहिए। तो वही क्या कहलाता है, हमारा विधानार्थक वाक्य कहलाता है। वह बाजार जाती है, तो जाना या जाती क्या होती है, क्रिया होती है। तो क्रिया के होने पर ही हम क्या कहते हैं, वाक्य को विधानार्थक वाक्य कहते हैं। अगला वाक्य है संदेहार्थक वाक्य। संदेह का मतलब क्या होता है, संशय होना, मतलब किसी चीज को लेकर अनिश्चितता आना। तो ऐसे ही वाक्य जिनमें संशय या संदेह का भाव होता है उन्हीं को हम क्या कहते हैं, संदेहार्थक वाक्य के नाम से जानते हैं। जैसे वह अब जा चुका होगा, तो इस वाक्य को पढ़कर हमें ये निश्चितता नहीं हो रही है कि वह चला गया है कि या फिर वह जाने वाला है। हमें इतना पता है कि वह जा चुका होगा, मतलब जा भी सकता है और नहीं भी जा सकता है, दोनों चीज़ें हैं, मतलब इसमें हमें संदेह बना हुआ है। दूसरा है चिट्ठी वहाँ पहुँच गई होगी, तो यदि आपने कोई चिट्ठी पोस्ट करी है तो वह वहाँ पहुँची अथवा नहीं पहुँची है, तो इसके बारे में अभी आपको कोई जानकारी नहीं है। तो आप याद रखिएगा, ऐसे वाक्य जिनमें संशय का या संदेह का भाव आता है वह वाक्य हमारे क्या कहलाते हैं, संदेहार्थक वाक्य कहलाते हैं। अगला है संकेतार्थक वाक्य। संकेत का मतलब होता है इशारा करना, इशारा करना। तो हम ऐसे वाक्यों के बारे में बात करते हैं जिसमें संकेत का बोध होता है, या इसमें ये संकेत को बता रहे हैं किसके आधार पर, शर्त के आधार पर। यदि किसी वाक्य के अंदर हमें शर्त रख दी जाती है जिसमें एक वाक्य दूसरे वाक्य के ऊपर पूर्णतः क्या होता है, आश्रित होता है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, संकेतार्थक वाक्य कहते हैं। जैसे यदि अच्छी वर्षा होगी तो फसल क्या होगी, अच्छी होगी। तो वर्षा पर कौन डिपेंड है पूरी तरीके से, फसल। तो यदि कोई एक वाक्य दूसरे वाक्य पर पूरी तरीके से आश्रित होता है तो उस वाक्य में हम क्या कहते हैं, उसको संकेतार्थक वाक्य कहते हैं। और इसी को कहते हैं इशारा करना। कि ये वाली चीज इशारे के आधार पर किस पर आधारित है, इस वाले वाक्य पर। जैसे नीचे लिखा है, हमने मेहनत की होती, मतलब ये भूतकाल की बात कर रहे हैं, तो हम जीवन में सफल होते। मतलब यदि हम आज भी वर्तमान समय में मेहनत नहीं करेंगे तो हमारा जीवन क्या हो जाएगा, इस क्षेत्र में असफल हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, हम मेहनत करेंगे और जीवन में सफल बनेंगे। तो इस प्रकार के उदाहरण क्या कहलाते हैं, हमारे संकेतार्थक वाक्य कहलाते हैं। ठीक है, और इस क्लास से संबंधित पीडीएफ जो रहेंगी वो आपको हमारे Telegram Channel पर डेली क्लास के कुछ समय के बाद आपको उपलब्ध करा दी जाएंगी। ठीक है, अगला वाक्य है इच्छार्थक वाक्य। तो ऐसे वाक्य जिनमें इच्छा के भाव का बोध होता है, मतलब इच्छा के बारे में बात होती है, तो वहाँ हम उन वाक्यों को इच्छार्थक वाक्य कहते हैं। जैसे आप सभी के मन में कुछ ना कुछ इच्छाएं होती हैं। कोई कहेगा कि सर मेरा वर्ग 2 में सिलेक्शन हो जाए, तो इस तरह से यदि आप कोई बात कर रहे हैं तो वो सभी वाक्य हमारे क्या कहलाते हैं, इच्छार्थक वाक्य कहलाते हैं। जैसे ईश्वर तुम्हें चिरायु रखे, तो ये हम किसी को बोल रहे हैं, हमारी इच्छा जाहिर कर रहे हैं। इसी प्रकार से वह जहाँ रहे सुखी रहे, ठीक है, तो ये वाक्य भी क्या कहलाएगा, हमारा इच्छार्थक वाक्य कहलाएगा। अगला है आज्ञार्थक वाक्य। आज्ञा का अर्थ होता है आदेश देना। यदि हम ऐसे वाक्यों के बारे में बात कर रहे हैं जिनमें आज्ञा का या आदेश का भाव होता है, तो उन्हीं वाक्यों को हम आज्ञार्थक वाक्य के नाम से जानते हैं। जैसे यदि हम क्लास में पढ़ा रहे हैं किसी से विद्यार्थियों को, तो हम उनसे क्या कहेंगे कि बातचीत बंद करो। सामान्यतः होता है ये, तो मैं उन सभी बच्चों को क्या दे रहा हूँ, एक ऑर्डर दे रहा हूँ, एक आदेश दे रहा हूँ कि आप बातचीत क्या करो, बंद करो। तो ऐसे वाक्य जिनमें हम किसी निश्चित चीज़ों को या किन्हीं वस्तुओं को हम अपना आदेश जाहिर करवाते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है, आज्ञार्थक वाक्य होता है। एक और उदाहरण है इसका, अपना काम देखें। यदि इससे संबंधित आपको उदाहरण दिए जाते हैं तो सभी के सभी हमारे क्या कहलाते हैं, आज्ञार्थक वाक्य कहलाते हैं।
अगला है निषेधार्थक वाक्य। निषेध का अर्थ होता है नहीं। तो ऐसे वाक्य जिनमें निषेधता या फिर नहीं का बोध कराया जाता है, उन सभी वाक्यों को हम निषेधार्थक वाक्य कहते हैं। ठीक है, जैसे उदाहरण में लिखा गया, राजा नगर में नहीं आए, तो नहीं मतलब क्या हो जाएगा? निषेध। दूसरा है धूम्रपान वर्जित है, तो वर्जित का ही पर्याय शब्द होता है नहीं, या नहीं का ही पर्यायवाची क्या होता है? वर्जित। ठीक है, यहाँ प्रवेश निषेध है। कई बार लिखा होता है ऑफिस के बाहर कि इसमें बिना पूछे आप प्रवेश नहीं कर सकते, तो प्रवेश क्या है हमारा यहाँ पे? निषेध है। तो निषेधता का या नहीं का बोध कराने वाले सभी शब्द हमारे क्या कहलाते हैं? निषेधार्थक वाक्य कहलाते हैं। ठीक है, अगला है प्रश्नार्थक वाक्य। प्रश्नार्थक वाक्य का अर्थ क्या होता है? ऐसे वाक्य जो प्रश्न पूछे जाने के भाव का बोध कराते हैं, उन्हें अपन क्या बोलते हैं? प्रश्नार्थक वाक्य कहते हैं। उदाहरण, वह कब आया, आप कहाँ जा रहे हो। तो का व्यंजन से जितने भी वर्ण बनते हैं, शब्द बनते हैं जितने भी, जिनमें प्रश्न पूछने का भाव होता है, जैसे कब, कैसे, क्यों, कहाँ इत्यादि। तो इन सभी के बारे में जब आप इनका वाक्यों में प्रयोग करते हो तो पीछे वाक्य के अंत में हम क्या लगाते हैं? एक प्रश्नवाचक शब्द चिन्ह का प्रयोग करते हैं और उसी चिन्ह के आधार पे हम इन वाक्यों का नाम क्या रखते हैं? प्रश्नार्थक वाक्य नाम रखते हैं। आगे है विस्मयार्थक वाक्य। तो विस्मय जो शब्द होता है इसका अर्थ होता है आश्चर्य या अचरज होना। किसी भी चीज या वस्तु या किसी घटना को देखकर यदि हम उसको देखकर चौंक जाते हैं, अचानक से बिहेव करते हैं या हमको सोच समझ नहीं पाते हैं, तो वही भाव हमारे क्या कहलाते हैं? विस्मय भाव कहलाते हैं। तो इन सभी भावों को यदि हम किसी वाक्य में पिरो देते हैं तो वो वाक्य कैसा बन जाता है? हमारा विस्मयार्थक वाक्य बन जाता है। और इस वाक्य में जहाँ पर आपको आश्चर्य होता है उस इस शब्द के बगल में इस शब्द चिन्ह का प्रयोग करते हैं, जिसे हम विस्मयादि बोधक चिन्ह कहते हैं। उदाहरण की बात करें, हे राम, तो इसके बाद हमने इस चिन्ह का प्रयोग कर लिया। यह कैसा दृश्य है। यदि आपके सामने ऐसा कोई दृश्य बन जाए जिसमें आपके मन में आश्चर्य उत्पन्न होता है तो वह हमारा विस्मयार्थक वाक्य कहलाता है। वाह क्या स्वाद है। ठीक है, तो जब आप कुछ समय बाद या बहुत दिनों बाद कुछ ऐसा खाएं जिसको खाकर अचानक से आपके मन से निकले, आपकी वाणी कहे वाह क्या स्वाद है, तो वो चीज़ क्या कहलाती है? हमारी विस्मयार्थक वाक्य कहलाती है। तो अभी हमने इसमें जाना।
अर्थ के आधार पर जो वाक्य होते हैं हमारे, कितने होते हैं? कुल आठ। इन संख्या को आप याद रखना और इन सभी आठ वाक्यों के बारे में आप ध्यान से इसको पढ़ लेना, ठीक है। अब हम इसमें क्रिया के आधार पर जो वाक्य के प्रकार होते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो क्रिया के आधार पर जो वाक्य होते हैं उन्हें हम किस नाम से जानते हैं? वाच्य के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इस बात को आप याद रखना कि क्रिया के आधार पर जो वाक्य होते हैं उन्हीं को हम वाच्य के नाम से जानते हैं। और जब हम बात करते हैं वाच्य के बारे में तो वाच्य की परिभाषा क्या होती है, पहले उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो पहले हम इसमें वाच्य की परिभाषा जानते हैं। तो वाच्य की परिभाषा क्या होती है कि किसी वाक्य में उपस्थित क्रिया किसके अनुसार परिवर्तित होती है। मतलब किसके अनुसार, मतलब क्या, वाक्य में उपस्थित कर्ता या कर्म। यदि किसी वाक्य में उपस्थित क्रिया कर्ता या कर्म के आधार पर क्या होती है, परिवर्तित होती है, तो उसी को हम क्या कह देते हैं, वाच्य कह देते हैं। मतलब क्रिया को बदलने पर यदि कर्ता बदल जाए तो भी क्या कहलाएगा, वो वाच्य कहलाएगा। क्रिया को बदलने पर या कर्म को बदलने पर क्रिया क्या हो जाए, परिवर्तित हो जाए, तो उसे अपन क्या कहते हैं, वाच्य कहते हैं। इसका शॉर्ट फॉर्म करके आप ऐसे लिख सकते हो, यदि आपने कर्ता को चेंज कर दिया, कर्ता को क्या कर दिया आपने, परिवर्तित, तो क्रिया भी क्या हो गई उसकी, परिवर्तित, तो उसे क्या कह देंगे अपन, वाच्य कह देते हैं। और जो वाच्य होते हैं वह कितने प्रकार से पढ़े जाते हैं, तीन प्रकार के। कौन कौन से, कृतिवाच्य, कर्मवाच्य और तीसरा हो जाएगा हमारा भाववाच्य। अब हम इन तीनों को विस्तार से जानते हैं। सबसे पहला वाच्य है कृतिवाच्य। कृतिवाच्य का अर्थ क्या होता है कि यदि हमें किसी वाक्य में क्या है, क्रिया की बात करें, क्रिया का वचन या लिंग यदि कर्ता के अनुसार क्या होता है, परिवर्तित होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, कृतिवाच्य कहते हैं। एक बार इसको फिर से जानिए आप। वाक्य में हमें क्या देखना है, पहले तो क्रिया देखना है, और क्रिया का जो लिंग और वचन है यदि वो किसके अकॉर्डिंग चेंज हो रहा है, कर्ता के अनुसार क्या हो रहा है, परिवर्तित, तो उसी का नाम होता है कृतिवाच्य। और उसका जो लिंग है कर्ता के अनुसार चेंज हो रहा है, इसलिए कृतिवाच्यों में हमेशा कर्ता की क्या होती है, प्रधानता होती है। इस बात को आप याद रखना, ये पॉइंट हमारे प्रश्न के लिए या एग्जाम के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है कि कृतिवाच्य में किसकी प्रधानता होती है, तो आंसर क्या कहलाएगा हमारा, कर्ता की प्रधानता होती है। अब इसमें हम उदाहरण की सहायता से इसको समझते हैं। जैसे यहाँ लिखा गया है कि रमेश अखबार पढ़ता है, तो रमेश इस पूरे वाक्य में काम कर रहा है, तो रमेश क्या कहलाएगा इस वाक्य का, कर्ता कहलाएगा। अखबार क्या होगा उसका? कर्म होगा, क्योंकि यही कर्म वो उसमें कर रहा है। पढ़ना या पढ़ता क्या हो जाएगी इसकी? क्रिया हो जाएगी। और जो सबसे आखिरी में लिखा होता है किसी भी वाक्य के, उसे हम हिंदी में क्या कहते हैं? सहायक क्रिया, जिसे आप इंग्लिश में हेल्पिंग वर्ब पढ़ते हैं। तो परिभाषा पे गौर करते हैं, क्रिया का वचन या लिंग कर्ता के अनुसार क्या होता है? परिवर्तित। अभी कर्ता कैसा है? रमेश। तो रमेश कैसा वचन है? एक वचन। रमेश में कौन सा लिंग है? पुल्लिंग। कौन सा लिंग है? पुल्लिंग। ठीक है, अब रमेश को स्थान पे मैं इसको चेंज करके लिख रहा हूं सीमा। अब मैंने कर्ता को क्या कर दिया? चेंज कर दिया। अब कर्ता कैसा हो गया हमारा? स्त्रीलिंग। वचन उसका एक ही है, लेकिन इन दोनों में से किसी एक को चेंज कर लीजिए आप। पहले कर्ता था पुल्लिंग रमेश, अब मैंने कर्ता चेंज कर दिया, क्या हो गया? स्त्रीलिंग। अब आगे लिखते हैं सीमा अखबार। अब यहाँ पे क्या होगा? पढ़ता या पढ़ती, तो क्या होगा? पढ़ती है। तो देखो, जैसे ही मैंने इस कर्ता को बदला वैसे ही इस क्रिया के रूप को देखें आप। पहले लिखा था पढ़ता, अब क्या लिख दी हमने? पढ़ती। तो इस वाक्य में कौन सा वाच्य होगा? तो आंसर क्या हो जाएगा? कृतिवाच्य। इसी प्रकार से नीचे एक उदाहरण लिखा है, बहन भाई को राखी बांधती है। ठीक है, तो ये जो बहन के आधार पे ये जो क्रिया है ये लिखी गई है। यदि मैं इसका उल्टा बना के लिख दूं, बहन के स्थान पर लिख दूं मैं भाई, भाई के स्थान पे क्या लिख दूं मैं? बहन। भाई बहन को राखी क्या करेगा? बांधता है। तो जैसे ही मैंने इस बाहर वाले कर्ता को मैंने चेंज किया, तो ये वाली जो क्रिया है ये भी क्या हो गई हमारी? चेंज। यहाँ पे बांधती थी, यहाँ पे क्या हो गया? बांधता। तो इस बात को आप याद रखना कि जिन जिन वाक्यों में कर्ता की प्रधानता होती है उन्हें हम कृतिवाच्य के नाम से जानते हैं। आगे है इसमें कर्मवाच्य। तो ऊपर लिखा था कृति, तो हमने कृति के बारे में जाना, मतलब कर्ता के बारे में। इसमें लिखा है कर्म, तो हम कर्म के आधार पर चीजों को परिवर्तित करेंगे। तो वाक्य में क्रिया का वचन या लिंग यदि कर्म के अनुसार क्या होता है, परिवर्तित होता है, तो उसी को हम क्या कहते हैं? कर्मवाच्य कहते हैं। और जब इसी के अनुसार चीजें चेंज हो रही हैं तो इस कर्मवाच्यों में किसकी प्रधानता होती है? कर्म की ही प्रधानता होती है। इसको हम उदाहरण की सहायता से समझते हैं। जैसे राधा द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है, तो राधा क्या है इसकी? कर्ता। द्वारा क्या हो जाएगा इसका? कारक की विभक्ति।
ये हम आगे जानेंगे, जैसे जैसे आपकी क्लासेस आगे बढ़ेंगी वैसे वैसे हम इसको विस्तार से पढ़ देंगे। अभी जो टॉपिक आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहा है पहले हम उसको कवर करते हैं। पुस्तक क्या हो जाएगी हमारी इसमें? कर्म। पढ़ी जाती है तो पढ़ी क्या हो जाएगी इसकी? क्रिया। और जाती है क्या हो जाएगी इसकी? सहायक क्रिया। अब यहाँ पे अपन पहले क्या करते हैं, कर्ता को चेंज करो। राधा की जगह लिखो क्या? सुरेश। सुरेश द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है, तो क्या इस जाति में कोई परिवर्तन हुआ? नहीं हुआ। मैंने कर्ता को चेंज करके देखा, इस क्रिया पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा। अब हम इस कर्म को चेंज करके देखते हैं। राधा को ज्यों का त्यों रहने दीजिए आप, राधा द्वारा। पुस्तक की जगह मैं क्या लिख देता हूँ? अखबार लिख देता हूँ। अखबार, अखबार। पढ़ी की जगह क्या आएगा? पढ़ा। जाति की जगह जाता, और है के स्थान पे है ही रहेगा। तो जैसे ही मैंने इस कर्म को चेंज किया, ये कर्म चेंज किया, तो ये पीछे की जो क्रियाएं सभी की सभी क्या हुई हमारी? परिवर्तित। तो ऐसे वाक्य जिनमें कर्म को बदलने पर क्रियाएं बदल जाती हैं या उनका स्वरूप बदल जाता है, मुख्य रूप से लिंग और वचन बदल जाते हैं, तो उसी का नाम होता है कर्मवाच्य। नीचे एक और उदाहरण लिखा है कि प्रधानमंत्री द्वारा घोषणा की गई। अब इसी को यदि मैं चेंज करूं तो प्रधानमंत्री को हम ज्यों का त्यों रहने दें, प्रधानमंत्री द्वारा घोषणा के स्थान पे आप क्या कर दीजिए, घोषणाएं। ऊपर लिखा था एक वचन स्वरूप, मैंने इसको लिखा दिया बहुवचन, लिख दिया बहुवचन। तो घोषणा की जगह क्या हो जाएगा, घोषणाएं की गई। गई के बगल में पीछे क्या लग जाएगी, अनुस्वार। ऊपर वाले में बिंदी नहीं लगी, नीचे वाले में बिंदी लगी है। बिंदी लगी होने का मतलब है इसका जो स्वरूप है वो कैसा है, बहुवचन है। ये कौन सा था, एक वचन। तो प्रधानमंत्री द्वारा या प्रधानमंत्री द्वारा घोषणाएं की गई और प्रधानमंत्री द्वारा घोषणा की गई, तो इसको चेंज करने से ये चीज भी क्या हुई हमारी, परिवर्तित। तो इन दोनों वाक्यों में कौन सा वाच्य होगा, कर्मवाच्य होगा। ठीक है, अगला और अंतिम वाच्य है भाववाच्य। भाववाच्य की क्या परिभाषा होती है कि वाक्य में क्रिया का जो वचन और लिंग है, यदि वह कर्ता और कर्म दोनों के अनुसार परिवर्तित ना हो, इस बात को याद रखें, परिवर्तित ना हो तो उसे हम क्या कहते हैं? भाववाच्य कहते हैं। कहने का मतलब है किसी वाक्य में उपस्थित कर्ता और कर्म, आप दोनों को उनको चेंज कर लो और चेंज करने पर वाक्य की क्रिया पर कोई प्रभाव ना पड़े तो वो हमारा क्या कहलाता है? भाववाच्य कहलाता है। जैसे उदाहरण की बात करें, राम ने रावण को मारा, तो राम कौन है यहाँ पे? कर्ता। रावण क्या है उनका? कर्म। और मारना क्या हो जाएगी उसकी क्रिया। अब इसको आप चेंज करके देखेंगे तो उल्टा लिखेंगे यहाँ पे, तो उसके अनुसार ये वाच्य आपका चेंज नहीं होगा, मतलब ये हमारा क्या कहलाएगा? भाववाच्य कहलाएगा। इसी का एक और उदाहरण देख के समझते हैं अपन। लड़के ने लड़की को देखा, तो देख कौन रहा है पहले? लड़का। किसको देख रहा है? लड़की को। तो लड़का कौन है यहाँ पे? कर्ता। लड़की क्या है उसका? कर्म। देखा क्या हो जाएगी? क्रिया। अब इसको आप यहाँ ले जाइए और इसको यहाँ ले आइए, फिर क्या लिखेंगे? लड़की ने लड़का को देखा। तो इस आधार पे हम कह सकते हैं कि इनको आपस में चेंज करने पर भी ये जो क्रिया है इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा, तो वो हमारा क्या कहलाता है? भाववाच्य कहलाता है। ठीक है, अब आगे हम इसमें वाक्य परिवर्तन के बारे में चर्चा करते हैं। जैसा कि आपके सिलेबस में लिखा गया है कि वाक्य के परिवर्तन के प्रकार के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला इसमें जो वाक्य का परिवर्तन है वह किस आधार पे कि हमें दिया गया है एक साधारण वाक्य और हमें इसे चेंज काय में करना है, एक संयुक्त वाक्य में परिवर्तन करना है। तो सबसे पहले हम पहले एग्जाम्पल के बारे में बात करते हैं। वह नहाकर मंदिर चली गई, तो ये एक कैसा वाक्य है हमारा? साधारण वाक्य, और हमें इसे चेंज काय में करना है, एक संयुक्त वाक्य में। तो दो क्रियाएं यहाँ पर हो रही हैं और दोनों क्रियाओं को आप अलग-अलग करके किसी एक शब्द के द्वारा आप जोड़ दो तो वो क्या कहलाएगा हमारा? संयुक्त वाक्य कहलाएगा। दोनों क्रियाएं यदि एक साथ जोड़ के लिखी गई एक ही वाक्य में बिना किसी योजक शब्द के, तो वो हमारा होगा साधारण वाक्य। तो इसने पहले क्या गई, नहाकर, तो क्या लिखोगे, उसने नहाया और मंदिर चली गई। तो एक वाक्य हमारा ये हो गया, दूसरा वाक्य हमारा ये हो गया, और दोनों को जोड़ने के लिए मतलब संयुक्त करने के लिए हमने क्या प्रयोग कर लिया, और। तो ये वाक्य हमारा क्या कहलाएगा, संयुक्त वाक्य। तो वाक्य में उपस्थित जो अलग-अलग क्रियाएं हैं उनको अलग-अलग करके लिखना और बीच में एक शब्द जोड़ देना क्या कहलाता है हमारा, संयुक्त वाक्य। दूसरा उदाहरण है, दिव्यांग होने के कारण वह घोड़े पर नहीं चढ़ सकता। तो ये जो वाक्य होगा हमारा कैसा होगा, एक साधारण वाक्य।
यदि आपको साधारण वाक्य अच्छे से समझ में नहीं आता है तो इससे पहले वाली जो वीडियो उसको ध्यान से देखें, उसमें मैंने साधारण वाक्य के बारे में अच्छे से डिटेल में पढ़ाया हुआ है। ठीक है, इसको अपन चेंज करते हैं। तो देखो, दिव्यांग होने के कारण ये हो गया इसका पहला क्रिया का स्वरूप। वह क्या हो रहा है, घोड़े पर नहीं चढ़ सकता है या फिर चढ़ नहीं सकता। तो इसमें कहीं जोड़ने के लिए कुछ लगा है क्या? नहीं, हमें अब जोड़ने के लिए लगाना है। तो क्या होगा, वह दिव्यांग है इसलिए घोड़े पर चढ़ नहीं सकता। तो ये इसका पहला वाला पार्ट हो गया, ये इसका दूसरा वाला पार्ट हो गया। दोनों को जोड़ने के लिए हमने क्या प्रयोग कर लिया, इसलिए। तो ये वाक्य कैसा बन जाएगा हमारा, एक संयुक्त वाक्य बन जाएगा। ठीक है, आगे अगले एग्जाम्पल की बात करते हैं। उसने अच्छा काम करके यश कमाया। ठीक है, तो इसका क्या बनेगा, तो ये हो जाएगा पहले तो साधारण वाक्य। तो पहले क्या होगा, उसने अच्छा काम करके यश कमाया, तो उसने अच्छा काम किया और यश कमाया, ऐसे करके आप तोड़ के लिखेंगे। तो ये इसका पहला वाला भाग, ये दूसरा भाग जोड़ने के लिए और का प्रयोग। तो वाक्य का नाम क्या कहलाएगा हमारा, संयुक्त वाक्य। ठीक है, आगे हम इसमें जानते हैं दूसरा वाला पार्ट। दूसरा क्या है कि हमें दिया गया एक संयुक्त वाक्य और हमें चेंज काय में करना है इसको, सरल वाक्य में। अभी हम जान रहे थे साधारण वाक्य से संयुक्त वाक्य, अब हम जानेंगे संयुक्त वाक्य से सरल या साधारण वाक्य में परिवर्तन। तो इसका पहला उदाहरण है कि जल्दी चलो नहीं तो पकड़े जाओगे। मतलब हमें चलना कैसा है, जल्दी, और नहीं तो हम क्या करेंगे, पकड़े जाएंगे। तो ये वाक्य कैसा है हमारा, संयुक्त वाक्य। और इसमें बीच में जोड़ने के लिए इन दोनों किसका प्रयोग किया गया, अल्प विराम का, कॉमा लगा हुआ है। ये कॉमा इस वाले हिस्से को अलग करता है और इस वाले हिस्से को। तो इसको हम जब सरल वाक्य में चेंज करेंगे तो क्या लिखेंगे, जल्दी ना चलने पर पकड़े जाओगे। तो ये एक ही लाइन में पूरा एक साथ हमने बिना किसी योजक चिन्ह और कॉमा के हमने इसको लिख दिया है। तो ये वाक्य क्या कहलाएगा हमारा, सरल वाक्य कहलाएगा। दूसरा उदाहरण है, वह धनी है पर लोग ऐसा नहीं समझते। ये हो गया वह धनी है, दूसरा हो गया लोग ऐसा नहीं समझते, और जोड़ने के लिए क्या यूज कर लिया हमने, पर। तो ये वाक्य कैसा हो जाएगा हमारा, संयुक्त वाक्य। इसका चेंज करेंगे तो क्या होगा, लोग उसे धनी नहीं समझते। ठीक है, देखो धनी वाली बात भी आ गई और समझने वाली बात भी आ गई। तो ये पूरा का पूरा वाक्य कैसा कहलाएगा हमारा, साधारण या फिर सरल वाक्य कहलाएगा। ठीक है, एक और एग्जाम्पल है, इसके बारे में बात करते हैं। वह अमीर है फिर भी सुखी नहीं है, मतलब जोड़ने के लिए अपन ने किसको यूज किया इसको, फिर भी। और ये पहला वाक्य, वह अमीर है फिर भी क्या नहीं है, वो सुखी नहीं है। तो, तो जब आप इसको सरल या सही साधारण वाक्य में चेंज करेंगे तो क्या होगा, वह अमीर होने पर भी सुखी नहीं है। तो ये कहलाएगा हमारा साधारण वाक्य का स्वरूप, और ये कहलाएगा हमारा कौन सा वाला स्वरूप, संयुक्त वाक्य का स्वरूप। ठीक है, इस तरह से हमने इस क्लास में जाना कि अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद कितने होते हैं। तो आंसर क्या था हमारा, आठ। क्रिया के आधार पर जो वाक्यों के प्रकार होते हैं उन्हें हम वाच्य कहते हैं, और वाच्य कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। ठीक है, तो इस क्लास की जो पूरी पीडीएफ है, इस क्लास के कुछ समय बाद आपको हमारे Telegram Channel के जो ग्रुप है उस पर आपको मिल जाएगी। उस चैनल को यदि आपने ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे इस डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां जाकर आप चैनल को पहले ज्वाइन करें और इस क्लास से संबंधित जितने भी पीडीएफ है वहां आपको उपलब्ध करा दिए जाएंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।